हेलो एवरीवन, आज डेट है नाइन्थ ऑफ जून 2023 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel Volcano IAS Academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel Volcano IAS Academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहां पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल बेस्ड क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि अमराबाद टाइगर रिजर्व को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था Gulf of Mannar marine national park को लेकर के, तो Gulf of Mannar marine national park जो है वो बायोलॉजिकली रिचेस्ट कोस्टल रीजन है हमारे इंडिया में। अगर हम south and south east Asia में बात करें तो ये जो नेशनल पार्क है वो फर्स्ट मैरीन बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में एग्जिस्ट करता है। डुगोंग जो एक एंडेंजर्ड मैरीन मैमल है वो इस नेशनल पार्क का मेन अट्रैक्शन है। ओके, तो इसकी जो लोकेशन है वो आपको ध्यान में रखना है। अब प्रेजेंट टाइम में Gulf of Mannar marine national park जो न्यूज़ में बना हुआ है, तो इसके जो डायरेक्टर हैं उनको यूनेस्को की तरफ से 2023 के लिए एक अवार्ड मिला है, जिसकी वजह से न्यूज़ में बना हुआ है। तो इसकी जो लोकेशन है वो आपको ध्यान में रखनी है। The Hindu को डिस्कस करने से पहले हम बात करेंगे Decoding of Newspaper इनिशिएटिव के बारे में। देखो, आप यूपीएससी, स्टेट पीसीएस या फिर कोई भी ऐसा एग्जाम जिसमें Current affairs काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, तो आप सभी के लिए ये इनिशिएटिव जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट प्रोवाइड करेगा। इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स की अगर हम बात करें तो इस इनिशिएटिव में हम क्या करते हैं, the Hindu, Indian Express, PIB और भी अदर इंपॉर्टेंट वेबसाइट्स या फिर इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट मैगजीन्स हैं उनमें जहाँ कहीं भी ये लगता है कि कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ है तो सबसे पहले उस न्यूज़ की हम इमेज आपके साथ में शेयर करते हैं और फिर उस न्यूज़ में क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, उन सबको लेकर के एक एक्सप्लेनेशन जो है वो आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। साथ ही साथ में अगर कोई न्यूज़ में लगता है कि जीएस के पर्सपेक्टिव से कहाँ पर इंपॉर्टेंट है, अगर हम बात करें तो ऐसे के पर्सपेक्टिव से कहाँ इंपॉर्टेंट है, ये सारी बातें भी हम बताते हैं। यूपीएससी जो है वो किसी भी चीज़ को लेकर कैसे क्वेश्चंस पूछता है, इन सबको लेकर के हम जो चीज़ें हैं वो आपको इस इनिशिएटिव में प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आपको लगता है कि आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा, और इस प्रोग्राम का सबसे इंपॉर्टेंट फीचर मैं बताऊँ ना, देखो हम जब Current affairs को रीड करते हैं और अगर हमें कनेक्ट करती हुई ये बात पता चले कि ये करंट अफेयर जो है वो क्यों न्यूज़ में था, किस, अ, मतलब क्या ऐसा आर्टिकल, क्या ऐसी न्यूज़ थी जिसकी वजह से ये सारा न्यूज़ जो है वो हम स्टडी कर रहे हैं, तो एक तरीके से रिलेशन जो है ना वो इनिशिएटिव आपको प्रोवाइड करेगा। क्योंकि पहले हम न्यूज़ जो बेसिक कंटेंट है वो आपको प्रोवाइड करते हैं और फिर उससे रिलेटेड क्या आपके स्टैटिक पार्ट में, क्या आपके करंट पार्ट में आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आपको लगता है कि ये प्रोग्राम आपके लिए बेनिफिशियल है तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक अवेलेबल है। सब्सक्राइब के पास में जो ज्वाइन बटन आता है वहाँ आपको ज्वाइन नहीं करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मतलब वीडियो का जो टाइटल है उस पर जब आप क्लिक करते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन होता है और फिर वहाँ पर जाकर के decoding of newspaper initiative current affairs के पास में जो है इसका लिंक अवेलेबल है इस प्रोग्राम का, वहाँ जाकर के आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। एटी नाइन रुपीज़ पर मंथ इसके चार्जेस रहेंगे। देखो मैं इस बात के ऊपर फोकस इसलिए कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ज्वाइन बटन के थ्रू इस इनिशिएटिव को ज्वाइन किया है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। इसका वीडियो जो है ना वो भी जल्दी आपके साथ में शेयर किया जाएगा कि किस तरीके से हमारा जो इनिशिएटिव है वो काम कर रहा है, किस तरीके से हम जो है जब भी कोई न्यूज़, कोई मैपिंग एरिया न्यूज़ में है तो उसका मैप जो है वो साथ ही साथ में हम शेयर करते हैं। इसका वीडियो जो है वो कल तक आपको अपलोड कर दिया जाएगा चैनल पर, आप देखना, आपको अगर बेनिफिट लगे तो आप इस प्रोग्राम को ज्वाइन करना। The Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है the Hindu के फ्रंट पेज पर, और यहाँ पर मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है उसकी मीटिंग हुई और इसमें मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है उन्होंने रेपो रेट को अनचेंज रखा है 6.50 और आरबीआई जो है मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है उन्होंने जीडीपी ग्रोथ 2023-24 के लिए 6.5 का प्रेडिक्शन किया है। ओके, और यहाँ पर हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि what is monetary policy committee, इसके बारे में बेसिक फैक्ट जो है वो आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ में हम बात करेंगे रेपो रेट के बारे में, क्योंकि ये टर्म जो है इस ये भी न्यूज़ में है इस आर्टिकल की वजह से, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग की वजह से। तो आरबीआई एक्ट 1934 जो है उसमें चेंज करके मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है वो बनाई गई। मेन टारगेट क्या था, मेन फंक्शन क्या था कि जो भी हमारी पॉलिसी रेट्स हैं उन सब का डिसीजन जो है वो ये कमेटी लेगी। इस कमेटी में होंगे 6 मेंबर, जिनमें 3 होंगे आरबीआई से और 3 जो है उनको सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करेंगी। आरबीआई के जो चेयरमैन, आरबीआई के जो गवर्नर हैं वो इस कमेटी को चेयरमैनशिप देंगे। ओके, तो 2016 में कंस्टिट्यूट किया गया एमपीसी को, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को। मेन टारगेट यही है कि पॉलिसी रेट्स को डिसाइड करे, साथ ही साथ में जो इन्फ्लेशन का जो टारगेट है उसको भी अचीव करने में हेल्प करे। तो इसमें 4% का जो है वो रखा गया था इन्फ्लेशन, और इसमें प्लस माइनस जो है वो 2 का क्राइटेरिया भी रखा गया था, मतलब टॉलरेंस बैंड कि 6% मैक्सिमम जो है वो इन्फ्लेशन रेट देखने को मिल सकती है, या फिर मिनिमम जो है वो 2% जो है वो डिफ्लेशन तक आ सकता है, मतलब इन्फ्लेशन जो है वो two, minimum 2%, maximum 6%। Okay, तो ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को लेकर के। रेपो रेट के बारे में अगर हम बात करें तो रेपो रेट जो है वो वो रेट होती है जिसमें जो सेंट्रल बैंक जो होता है, मतलब आरबीआई जो है वो हमारी कंट्री में जो अदर बैंक्स हैं उनको उधार देता है, तो वो जो रेट लगाता है उसको बोलते हैं रेपो रेट। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, हम डिस्कस करेंगे एडिटोरियल पेज पर, और यहाँ पर अभी उड़ीसा में बालासोर में जो रेलवे एक्सीडेंट देखने को मिला उसको लेकर के राइटर ने यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात बोली है। देखो अभी प्रेजेंट टाइम में काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन चल रहा है, लेकिन राइटर ने यहाँ पर ये बताया है कि ये इशू दोबारा से ना देखने को मिले, इस तरीके की ट्रेन एक्सीडेंट दोबारा से ना देखने को मिले, उसके लिए जो है वो काफ़ी कम डिस्कस किया जा रहा है, किसकी वजह से हुआ, क्यों हुआ। लेकिन राइटर ने इस बात के ऊपर फोकस किया है कि देखो प्रेजेंट टाइम में जो भी इशू हुआ इसको इंस्पेक्ट करने के लिए अलग-अलग कमेटी जो है वो बनाई गई है, सीबीआई जो है वो भी इसको अपने लेवल पर सॉल्व करने की कोशिश करेगा। लेकिन राइटर ने ये बोला है कि बिना देरी किए हमें इस बात के ऊपर फोकस करना चाहिए कि आगे से इस तरीके के ट्रेन एक्सीडेंट जो है वो ना देखने को मिले। राइटर ने बात की है कि देखो फंड की ज़्यादा कमी नहीं है, फंड की कमी नहीं है कि हमारे जो रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर है उनको डेवलप करने के लिए हमारे पास फंड की कमी नहीं है, बस कमी किस चीज़ की है कि जो फंड हमें एलोकेशन हो रहा है उसका हम प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर रहे हैं। जो भी हमारे बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर के लेवल पर या सेफ्टी लेवल पर जो भी इशू है हमारे रेलवेज़ में, उन सबको हमें टारगेट करना चाहिए। हमें वेट नहीं करना चाहिए कि आगे से दोबारा कोई प्रॉब्लम हो कहीं और पर, तब जा कर के हम उसका सॉल्व करेंगे। तो बेसिक क्राइटेरिया हमारा ये होना चाहिए कि रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसका जो इंस्पेक्शन प्रोसीजर है, उसका जो एग्जामिनेशन प्रोसीजर है, उसको और हमें अच्छे से इम्प्लीमेंट करना चाहिए ताकि इस तरीके के इशू जो है वो आने वाले टाइम में ना देखने को मिले। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो यहाँ पर बताया गया है टेक्स्ट पेज पर, और इसमें बताया गया है कि देखो मानसून जो है वो इफेक्ट हो रहा है। जैसे कि अगर हम बात करें तो इंडियन ओशन रीजन में अगर साइक्लोनिक कंडीशन देखने को मिलता है तो उसकी वजह से भी हमारा मानसून सीजन जो है वो इफेक्ट होता है। साथ ही साथ में यहाँ पर बताया गया है कि वार्मिंग इफेक्ट जो है, ग्लोबल वार्मिंग इफेक्ट, जिसकी वजह से भी मानसून सेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा हमारे इंडिया में इफेक्ट हो रहा है। हमारे इंडिया में अगर हम बात करें तो स-, जो इम्पोर्टेंट बात यह है कि हमारा एग्रीकल्चर जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है। तो अगर इस तरीके से मानसून इफेक्ट होता रहा तो प्रॉब्लम्स जो हैं वो और ज़्यादा इंक्रीज होंगी। ओके, नेक्स्ट जो यहाँ पर आर्टिकल है, यहाँ देखिए, देखो इसरो ने बोला है कि चंद्रयान थ्री जो है उसको मिड जुलाई तक लॉन्च कर दिया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात आपके लिए ये है कि इसरो जो है वो कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आता है, ये आप कमेंट बॉक्स में बता दोगे। इसरो के जो चेयरमैन है एस सोमनाथ, उन्होंने बोला है कि ये जो चंद्रयान थ्री है उसको हम you are Rao satellite centre जो बेंगलुरु में लोकेटेड है वहाँ से हमने सतीश धवन स्पेस सेंटर जो श्रीहरिकोटा में है वहाँ पर क्या कर दिया है, इसको ट्रांसफ़र कर दिया है। और जल्द ही इसका जो चेकिंग प्रोसीजर है, जो इनिशियल ऑपरेशंस हैं वो चल रहे हैं और जल्दी ही जैसे ही ख़त्म होंगे वैसे ही इसका क्या किया जाएगा, सैटेलाइट को लॉन्च किया जाएगा। तो यहाँ पर हम कुछ बेसिक बातें डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो सतीश धवन स्पेस सेंटर जो है, जो श्रीहरिकोटा में है, ये आंध्र प्रदेश जो हमारा स्टेट है वहाँ पर लोकेटेड है।
देखो, जो भी किसी भी कंट्री का जो सैटेलाइट लॉन्चिंग सेंटर होता है वो मैक्सिमम ये देखने को मिलता है कि किसी भी लैंड एरिया का जो ईस्टर्न पार्ट है, जो ईस्टर्न कोस्ट है, वहाँ पर इसको लोकेट किया जाता है। और दूसरा मेन पॉइंट ये ध्यान में रखा जाता है कि जो हमारी इक्वेटर लाइन है उसके भी पास में हुई। अब क्यों ऐसा डिसाइड किया जाता है कि देखो, अगर हम बात करें कि इक्वेटर लाइन के पास में होगा तो ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो कम देखने को मिलेगा। अब ग्रेविटेशनल फोर्स कम होगा तो बहुत ही ईजी वे में सैटेलाइट जो है वो हम इजीली जो है उसको हम एस्टेब्लिश कर पाएंगे। ओके, दूसरा रीजन क्या है? दूसरा रीजन ये है कि देखो हमारी अर्थ का जो मोशन है वो वेस्ट टू ईस्ट देखने को मिलता है। तो अगर ईस्टर्न साइड पर किसी भी लैंड एरिया के ईस्टर्न साइड पर जब क्या होगा, लॉन्चिंग सेंटर होगा, तो एक तो जो अर्थ की मोशन है उसका एक्स्ट्रा पुशअप देखने को मिलेगा, उससे फोर्स लगेगा और वो फोर्स जो है उसका यूज़ किया जा सकेगा सैटेलाइट की स्पीड को लेकर के। और दूसरा, मान लो सैटेलाइट में कुछ इश्यू देखने को मिला तो जो लैंड बॉडी है उसके ईस्टर्न साइड पर क्या रहेगा, वाटर बॉडी। तो मान लो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम हुई तो इसकी वजह से जो सैटेलाइट जो है वो लॉन्च हो रहा है और उसमें कुछ गड़बड़ी देखने को मिली तो वाटर बॉडी में ईजिली जो है उसको डंप किया जा सकता है। तो ये कुछ बेसिक रीजन है जिसकी वजह से ये जो भी सैटेलाइट या रॉकेट लॉन्चिंग सेंटर जो होते हैं वो किसी भी लैंड बॉडी के ईस्टर्न साइड पर और इक्वेटर लाइन से नज़दीक देखने को मिलते हैं। तो ये बेसिक फैक्ट है, ये आपको ध्यान में रखना है। इसरो को लेकर के जो बेसिक बात आपसे पूछी गई है वो आप कमेंट बॉक्स में बता दोगे। यहाँ पर ओपन एआई जो है, यहाँ देखिए सैम अल्टमान जो है, जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं ओपन एआई के, the firm best known for its chat GPT. मतलब ये जो फर्म है इन्होंने इंस्टॉल किया है chat GPT AI enable chatbot product. Okay, वो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने मिले हैं और उन्होंने मेन टारगेट ये रखा है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का किस तरीके से मिसयूज किया जा सकता है, उसके लिए हमें ग्लोबली लेवल पर रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो बनाए जाने चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है वो एनएचआरसी को लेकर के है। एनएचआरसी जो है उन्होंने बिहार गवर्नमेंट को मिड डे मील स्कीम को लेकर के नोटिस इशू किया है कि इनको खाने की वजह से, मिड डे मील स्कीम को कंज्यूम करने की वजह से 150 स्टूडेंट्स जो हैं वो बीमार पड़ गए हैं। एनएचआरसी की अगर हम बात करें तो हमारे इंडिया में जो है वो इसको 1993 में एस्टेब्लिश कर लिया गया था और अगर हम स्टेट्स में बात करें तो स्टेट्स में टाइम टू टाइम अलग अलग टाइम पीरियड पर इसको एस्टेब्लिश किया गया है। देखो एनएचआरसी अच्छा है, ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने का काम करता है, लेकिन इसको लेकर के कुछ इशू भी हैं। इशू ये है कि एनएचआरसी जो है अगर कोई अथॉरिटीज़ इसके ऑर्डर्स को इम्प्लीमेंट नहीं करता है तो एनएचआरसी जो है वो उनको पेनलाइज नहीं कर सकता है। दूसरा, अगर कोई इवेंट वन ईयर से पुराना है, कोई इंसिडेंट वन ईयर से पुराना है, तो उसकी अगर कंप्लेंट आती है तो एनएचआरसी जो है उनको इसको इन्वेस्टिगेट नहीं कर सकता है। मैक्सिमम अपने रिसोर्सेज के लिए, अपने फंडिंग के लिए एनएचआरसी जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंडेंट है, जिसकी वजह से इंडिपेंडेंटली एनएचआरसी जो है वो काम नहीं कर पा रहा है। एनएचआरसी एक स्टेचुरी बॉडी है, ये आपको पता होना चाहिए। एक एक्ट के अंडर जो है वो उसको एस्टेब्लिश किया गया था। 1991 में जो पेरिस प्रिंसिपल्स एस्टेब्लिश किए गए थे, पेरिस प्रिंसिपल किस लिए? ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो ऐसा बोलते हैं कि उन पेरिस प्रिंसिपल के बेसिस पर ही एनएचआरसी को इंडिया में एस्टेब्लिश किया गया था, उन्हीं प्रिंसिपल्स को फुलफिल करने के लिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है, तो यहाँ पर आर्टिकल रिलेटेड है सेनगोल को लेकर के। सेनगोल क्या है? देखो, चोला एम्पायर जो है उसमें माना जाता था कि जब एक तरीके से क्या किया जाता था चोला एम्पायर में, जब पावर ट्रांसफ़र की जाती थी तो उस पावर ट्रांसफ़र के टाइम में ये जो सेनगोल इस तरीके का जो प्रोसीजर है वो दिया जाता था। तो ये देखने को मिला कि हमारे इंडिपेंडेंस के टाइम में भी हमारे जो इंडिया के जो लास्ट वाइसराय थे उनको ये सेनगोल दिया गया और फिर लॉर्ड माउंटबेटन ने ये सेनगोल जो है वो हमारे प्राइम मिनिस्टर को, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर जो थे जवाहरलाल नेहरू जो, उनको ये दिया। लेकिन इसको लेकर के अभी क्या हुआ है, पार्लियामेंट की नई बिल्डिंग का इनॉग्रेशन हुआ, तो उस इनॉग्रेशन के टाइम में लोकसभा स्पीकर की जो सीट रहेगी उसके पास में इसको एस्टेब्लिश किया गया है। लेकिन इसको लेकर के एक क्लियर बात ये बोली गई है कि देखो, सेनगोल जो है उसको सौंपा गया था या नहीं सौंपा गया था तमिलनाडु के एक मठ की तरफ से लॉर्ड वाइसरॉय को, ये बात जो है वो क्लियर नहीं है। इसको लेकर के कहीं भी रिटर्न जो नोटिफ रिटर्न जो एविडेंस है वो अवेलेबल नहीं है। ऐसा तमिलनाडु के जो मठ के जो हेड हैं प्रेजेंट टाइम में, उन्होंने ये बात बोली है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है फॉरेन पेज पर, और यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि कनाडा जो है वहाँ पर वाइल्ड फायर देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से जो यूएस है वो भी इफेक्ट हो रहा है। जैसे कि हम देखते हैं कि नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट का जो मैप है, यहाँ पर है कनाडा और यहाँ पर है यूएस। तो यहाँ पर वाइल्ड फायर देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से एयर के थ्रू जो है वो यूएस की जो अलग अलग सिटीज हैं वो भी इफेक्ट हो रहे हैं। देखो, अगर हम बात करें कनाडा में जितने भी वाइल्ड फायर के इशू होते हैं उसमें मैक्सिमम जो इशू होते हैं वो होते हैं लाइटनिंग की वजह से, और कुछ इशू वाइल्ड फायर के वो मैन मेड कोजेज की वजह से भी होते हैं। देखो, प्रेजेंट टाइम में अगर हम बात करें तो ग्लोबली टेम्परेचर बढ़ रहा है, जिसकी वजह से जो हीटिंग जो है वो भी बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, ड्रोट जो है वो भी एक बेसिक इशू बढ़ रहा है। ओके, तो इन सब की वजह से फॉरेस्ट रीजन यहाँ पर ज़्यादा है। तो फॉरेस्ट रीजन जब है तो जब फॉरेस्ट एरिया है तो उसमें जो भी ड्राई लीव्स हैं वो भी नीचे रहती हैं, जो भी एक तरीके से स्पाइकल्स जो होती हैं वो भी नीचे गिरती हैं। तो इन सब की वजह से जब टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ता है तो इन सब में फायरिंग के जो इशू हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो एक बेसिक रीजन है। अब देखो टेम्परेचर बढ़ रहा है तो इसकी वजह से इंडिया को भी ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि हीट वेव्स को लेकर के टाइम टू टाइम हमारे यहाँ पर अलर्ट जारी किया जाता है। मतलब टेम्परेचर जो है वो काफ़ी हाई लेवल का देखने को मिलता है। तो हीट वेव्स को लेकर के और टेम्परेचर, ग्लोबल टेम्परेचर जिस तरीके से बढ़ रहा है इसको लेकर के एक अलर्टनेस होना ज़रूरी है, नहीं तो प्रॉब्लम्स जो हैं वाइल्ड फायर की, हीट वेव्स की, ये सारे इशू जो हैं वो बढ़ जाएंगे। तो मेन इशू क्या है? मेन इशू है कि टेम्परेचर को बढ़ने से रोका जाए। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है तो यहाँ पर जो खेरसोन रीजन में जो डैम है उसमें इशू देखने को मिला, वो एक तरीके से डिमोलिश हो गया, जिसकी वजह से फ्लड जैसी सिचुएशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्रिएट हो गई है। यहाँ पर जो लोअर रीजन है वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हो रहे हैं। यहाँ पर यूएस और यूके जो है उन दोनों ने मिलकर के अटलांटिक डिक्लेरेशन की है ताकि दोनों के जो रिलेशन है उनको वो बढ़ा सके। देखो ये अटलांटिक चार्टर जो है वो पहली बार नहीं देखने को मिला है। 1941 के टाइम में जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड चल रहा था तब भी यूएस यूके के जो यहाँ पर प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर जो थे, यूके में प्राइम मिनिस्टर थे मिस्टर चर्चिल और यूएस में जो प्रेसिडेंट थे वो थे मिस्टर रूजवेल्ट। तो उस टाइम भी उन्होंने अटलांटिक चार्टर किया था ताकि कुछ प्रॉब्लम्स जो है उसका सॉल्यूशन देखने को मिले। फिर 2021 में भी अटलांटिक चार्टर देखने को मिला जिसमें प्रेजेंट टाइम के जो इश्यूज हैं उनको सॉल्यूशन देने के लिए बात की गई थी। ओके, तो 1941 के टाइम में जब यूएस और यूके ने जो अटलांटिक चार्टर डिसाइड किया था उसमें ये बात रखा था कि पोस्ट वॉर वर्ल्ड जो है उसमें जो भी नेशन है वो अपने economic and social corporation among nation को लेकर के सेल्फ डिटर्मिनेशन के बेसिस पर काम करे, ये मेन टारगेट था। अभी क्या हुआ है, यूएस और यूके ने बोला है कि प्रेजेंट टाइम के जो इशू हैं उनमें हम काम करेंगे। तो प्रेजेंट टाइम के जैसे कुछ इशू के बारे में उन्होंने बताया कि जैसे कि disruptive technology, non state actors, transitional challenges like climate change, इन सबको लेकर के काम करेंगे। और चाइना और रशिया का जिस तरीके से डोमिनेंस बढ़ रहा है इसको काउंटर करने के लिए भी दोनों कंट्री जो है वो आपस में काम करेंगे। ओके, तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टर्म है कि नॉन स्टेट एक्टर्स। तो ये नॉन स्टेट एक्टर्स जो हैं वो होते क्या हैं? देखो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर हम बात करें, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि स्टेट होता क्या है। देखो एक ज्योग्राफिकल एरिया, एक ज्योग्राफिकल एरिया जिसकी खुद की गवर्नमेंट हो, जिसके पास में पॉपुलेशन हो खुद की, और एक तरीके से सॉवरेन हो वो अपने काम करने के लिए, तो उसको स्टेट बोला जाता है।
अब इस स्टेट को चलाने के लिए कुछ डायरेक्ट रूल्स एंड रेगुलेशन होंगे, जैसे कि यहाँ पर गवर्नमेंट होगी तो वो तो होते हैं स्टेट एक्टर। कुछ होते हैं non state actor. Non state actor वो होते हैं जो डायरेक्टली तो उस स्टेट में इंटरफेयर नहीं करते, मतलब उसकी पॉलिटिक्स को डायरेक्टली तो एक तरीके से उससे एसोसिएट नहीं होते हैं, लेकिन इनडायरेक्टली उसकी जो पॉलिटिक्स है उसको काफ़ी ज़्यादा क्या करते हैं, उसको काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करते हैं। तो ये जो नॉन सॉरी नॉन स्टेट जो एक्टर्स हैं, इसमें अगर हम बात करें तो जिसमें है एनजीओ जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जैसे कि कुछ अदर अदर एरिया जो हैं वहाँ पर अलग अलग सेपरेटिस्ट ग्रुप हैं, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कुछ टेररिस्ट ग्रुप जो हैं, इसके अलावा यूएन जो है, नाटो जो है, टेररिस्ट ग्रुप जो है, वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करते हैं किसी भी कंट्री की पॉलिटिक्स को लेकर के। तो ये होते हैं नॉन स्टेट एक्टर्स। इनको रेगुलेट करने के लिए या इनकी लेकर के जो इशू हैं उनको सॉल्यूशन को, उनका सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करेंगे यूके एंड यूएस। ओके, तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay, thank you.